Hey guys, good morning and welcome back my channel educational rkpoint. जैसा कि आपको आज के न्यूज़ में हम आपको ये बताएंगे कि आपको काउंसलिंग कैसे करना है, क्या करना है, वो सारी कुछ हम आपको बताएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो बस इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। तो यहाँ पे देखते हैं बीएड बीएड सफल छात्रों का पंजीयन होगा 25 जुलाई से। कब से होगा? तो 25 जुलाई से। पंजीयन मतलब होता है रजिस्ट्रेशन, काउंसलिंग की प्रक्रिया आपकी स्टार्ट होगी। तो आप लोगों ने जितने भी लोग सफल है, जैसा कि मैं आपको बताई कि ज़रूरी नहीं है कि 97 वाले को ही मिले, अगर आपका 87, 89, 81 भी अगर होगा तो भी आपको गवर्नमेंट college मिल सकता है। तो डिपेंड करता है कि आपका कास्ट क्या है और कहाँ का कट ऑफ कैसा जाता है, उस पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 12 से लेकर 26 तक आप पेपर में सत्यापन करवाएंगे। अगस्त, यहाँ पे अगस्त, अभी जुलाई चल रहा है, 11 से 22 संस्थानों में सहमति देंगे। 25 जुलाई से आप रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन का शुल्क मैं आपको बता दूं तो 750 है आपका, ईडब्ल्यूएस है, ओबीसी है, तो अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 1000, जैसा आपका फॉर्म भरने का फीस था ना, सेम एज it is वही है। फिर 500 जो आपके हैं वो आप अगर S C S T candidate हो, देन दिव्यांग कैंडिडेट हो, तो आपको 500 पे करने होते हैं। अब यहाँ पे देखिए काउंसलिंग की प्रक्रिया क्या है। अधिकारी वेबसाइट पर रजिस्टर्ड ईमेल आईडी द्वारा पासवर्ड लॉगिन करेंगे, रिजल्ट और रैंक को सत्यापित करेंगे। आपके मन में अब ये भी डाउट होगा कि मैम रैंक कब आएगा, तो वो भी जस्ट आ ही रहा होगा, टेंशन मत लीजिए। रिजल्ट लॉगिन कर कर देखते रहिएगा, रैंक उसी में आएगा आपका, C M L rank, category rank, क्योंकि वही आपको वेरी करना होगा। नामांकन के लिए विश्वविद्यालयों का एक ही विश्वविद्यालय या 12 से अधिक महाविद्यालयों का चयन कर सकेंगे। महाविद्यालयों को वरीयता मतलब आई मीन कि सबसे ऊपर में आप क्या देना चाहते हैं, तो जिनके नंबर कम है ना, जितने भी आपको होंगे ना प्राइवेट, वो सारे डाल देना। अरे कुछ तो मिल जाएगा एटलीस्ट आपको कुछ भी। फिर देखो, और रजिस्ट्रेशन किए रहोगे तो लास्ट लास्ट तक आपका स्पोर्ट एडमिशन तक भी अगर सीट बचेगा तो कहीं ना कहीं एडमिशन हो जाएगा। चुने गए महाविद्यालयों की पुनः जांच कर ले, फिर उन्हें सेव कर दीजिए। इन सभी प्रक्रिया पूरी करने के बाद ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुल्क जमा कर दीजिए। शुल्क जमा होने पर फाइनल प्रिंट आउट ले लीजिएगा, क्योंकि ये सारे प्रिंट आउट आपको काम देने वाले हैं आगे। इस प्रकार काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ है, तो आपकी रजिस्ट्रेशन हो जाएगी तो आपको college क्या हो जाएगा ना, अलॉटमेंट लिस्ट आएगा। अलॉटमेंट लिस्ट के बाद आपको ये 3000 वाला जो पेमेंट है वो करना होगा। देखो बहुत सारे कॉलेजों में 3000 पेमेंट आपको वापस कर दिया जाता है, लेकिन बहुत सारे कॉलेजों में वापस नहीं किया जाता है। खैर वो college college की बात है। तो चलिए, असुविधा होने पर आप इस नंबर पे फ़ोन कर सकते हैं। तो ये नंबर आप वीडियो को रोकिए, स्क्रीनशॉट्स लीजिए, और नहीं तो मैं टेलीग्राम पे भी डाल दूंगी इस पेपर का कटिंग, तो वहाँ से भी आप ले सकते हैं। तो I hope so कि आपको ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन बहुत ही हेल्पफुल हुई होगी। अगर हेल्पफुल हुई तो बिल्कुल इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching us.